हेलो एवरीवन, वेलकम बैक तो माई चैनल, आएम खुशी फ्रोम कुमार्स कैडमी, I hope you all are fit and fine, तोड़े वी वी डिसकर्स अबाउट चैप्टर एर्थ ओफ क्लास फिफ इंग्लिश सेंट विम, चैप्टर इस अलादिन एंड दे मैजिक लैम, स्टुरेंट ये अलादिन और मैजिक लैम की कहानी है, मिन्स अलादिन इस लड़के का नाम है, ठीक है, और ये एक जादुई चिराग है, इसको बोलते हैं मैजिक लैम, आज हम इस चैप्टर को डिटेल में समझेंगे स्टुरेंट्स चैप्टर स्टार्ट करने से पहले हम चैप्टर के थोड़ेबोज कीवर्ड पढ़ लेते हैं, जिसे आपको चैप्टर समझने में इजी रहेगा First is Magic Lamp, Magic Lamp मेंस होता है जादूई चिराग Widow, Widow मेंस होता है विद्वा, जिसको जिनके हस्बन मर जाते हैं वो लेडी Petey Arrings, मेंस छोटी नोकरी, में छोटी मोटी काम Days, Days मतलब होता है Surprise, मेंस अचम्बा विजार्ड मींस होते है जादूगर जिसके पास magical powers होते है में जादूई शक्ति होते है उसको बोलते है जादूगर Terrified टेरिफाइड मींस होते है भीगी बिल्ली बनना या डर जाना Stammer Stammer मींस होते है ठंग से ना बोल पाना Palanquin Palanquin का मतलब होते है पाल की Chest Chest मतलब होते है ट्रंक या पर chest का मतलब है ट्रंक या बहुत बड़ा कोई बोक्स Visked Visk मींस होते है तेज चलना Slumber Slumber मींस होते है सोना मिन स्लीब Flickering Flickering मींस होते है अस्थिर Friends, Let's start chapter 8 Aladdin and the magic lamp Aladdin और उसका जादूई चिराग Once upon a time, there was a widow who had a son Aladdin एक समय के बाद थी एक widow, widow means होते है विद्वा ओरत जिनकी husband मर जाते है वो lady उनके पास एक बेटा था जिसका नाम था अलादिन They were very poor, वो बहुत गरीब थे Aladdin tried to earn some money by running PT errands for people Aladdin ने छोटे मोटे काम चला कर कुछ पैसे कमाने की कोशिश की थी इसके लिए लोगों के लिए Aladdin चाहता थी कि वो थोड़े पैसे कमाए और अपनी मदर के ठीके और लोगों के कुछ मदद कर सके One day, Aladdin met a well-dressed stranger who asked him an unusual question How would you like to earn a gold coin? एक दिन Aladdin एक stranger से मिला Stranger होते है अजनभी वो बहुत ही अच्छा अजनभी लग रहा था उस stranger ने Aladdin को एक कोशन किया कि How would you like to earn a gold coin? कि क्या तुम एक सोने कसी का कमाना चाहते हो एक gold coin exclaimed Aladdin Aladdin ने का वाओ एक gold coin Sir, I would do anything for a gold coin Aladdin ने stranger को का कि Sir, मैं gold coin के लिए कुछ भी कर सकता हूँ The stranger took him to a cave जो stranger था, अजनभी था वो Aladdin को एक उफा में ले गया Well, just go down that cave, said the man उसने, stranger ने Aladdin को कहा कि हम इसके अंदर जाते हैं I am too much big to skews through myself मैं बहुत ही बड़ा हूँ अपने आपों ने चोड़ने के लिए क्योंकि वो जो गुफा थी, उसका जो main entrance होता है वो थोड़ा छोड़ता था और जो अजनभी था, मींज जो stranger था वो थोड़ा बड़ा था, इसलिए उसके अंदर fit नहीं आपा रहा था If you do as I ask, you shall have your gold coins मैं जैसा कहता हूँ तुम अगर वैसा ही करोगे तो तुम्हारे पास सोने किसी के जरूर होगे ये किस ने कहा था? ये stranger ने कहा था Aladdin को Aladdin being slim and active could go down easily Aladdin बहुत पतला था और तेज था इसलिए वो cave के अंदर, मींज गूफा के अंदर easily चला गया When his feet touched the stone, he saw that there was a staircase जब Aladdin के पैर पत्थर को चुए ठीक है, जब उसका पैर जो था पत्थर पर लगा तो उसने देखा कि महाँ पर एक सीड़ी है, staircase means होते हैं सीड़ी है On going down, he found himself in a large cave जब वो सीड़ीों से उतर कर, staircase से उतर कर नीचे जा रहे थे तो उसने अपने आपको किस में पाया? एक बड़ी गूफा में पाया, large cave में पाया In the flickering light of an old oil lamb, he saw a wonderful sight जैसा कि आप इस photo में देख सकें, इस picture में देख सकते हैं कि यह अलादीन है और यह old oil lamp है, ठीक है? Flickering light का मतलब यह होता है कि जो light flickering हो, means अस्थिर हो जो टिके ना हिलती रहे मतलब, ठीक है? और old lamp के अदर आप देख सकते हैं कि यह flickering light जल रही है और he saw a wonderful sight अलादी ने एक बहुत ही अदबुत नजारा देखा, जो उसने आज से पहले कभी भी नहीं देखा था Trees with glittering jewels इसका मतलब होता है कि जो paid थे मापर, वो सोने से सजे हुए थे Ports of gold and chest full of priceless gems यहाँ पर gems का मतलब है कि बहुत सोने की चीजे अलगलग सोने की चीजे जो पोर्स से, पोर्स में सोता है मटके जो मटके थे वो भी सोने से भरे हुए थे और chest, यहाँ पर chest का मतलब सोने से है trunk, जैसे बड़े बड़े बक्सी होते है ना trunk, वो भी पूरे सोने से भरे हुए थे जैसा अब इस पीचे में देख सकते है कि trunk है, यहाँ पर सोने की माला पड़ी है, बहुत सादा को सोने का ही पड़ा हुए है अलादिन को अपनी आखो पर विश्वास नहीं हो रहा था, यहाँ अचंबित खड़ा था, तभी उसे अपने उपर से चिलाने की आवास सुनाए थी कि किसी ने उसके उपर चिलाया है इसको बुझाओ ठीक है, और वो लेम मुझे दे दो, किसने बोला था कि, वो स्टेंजर ने बोला था कि, किसको अलादिन को अलादिन सोच रहा था कि, यह तो बहुत अलग अजीब बात है, वाई शूर ही वोन ओली एन ओल लेम अलादिन को लग रहा था कि, जो स्टेंजर है, जी सरफ ओल लेम भी क्यों मांग रहे है वो सच में ही वास्तब में ही एक अजीब इंसान है जो मैं था स्टेंजर था, उसने अलादिन को बहुत ही उससे में बोला, शाउट के उसको पर चिलाया है, कि यह लेम मुझे दे दो जो वो मैं था, वो कौन था, स्टेंजर जो था, एक विजार है विजार होता है, स्टूरेंट्स वो जिनके पास जादूई पावर होती है, मैं जिनके वो मैजिकल पावर होती है, जिसे हम जादूगर भी बोल सकते हैं, मैजिशियन Let me out first said Aladin Aladin ने कहा कि पहले मुझे बहार ने कहा लो किसको कहा था? Stranger को कहा था No said the stranger angrily Slamming down the manhole cover Stranger ने कहा कि नहीं But as he did so I ring slid off his finger कि Stranger कुछ कर पाता इतने में उसके हाथ से उसकी एक finger निचे गिर गई थी Aladin saw it fall Aladin ने देखा कि वो निचे गिर गई है The cave was now in total darkness अब जो cave थी में जो कूफा थी अब उसके पूरा अंदेरा हो गया था Aladin was terrified Aladin बहुत डर गया था Then he stepped on the ring जब उसका पैर उस ring पर पड़ा He picked it up and put it on his finger Aladin ने वो ring उठा ली अंगूठी और अपने इंगली में पैन ले He was so nervous That he moved it round and round जो Aladin था वो बहुत ही नर्वस हो रहा था जब वो round round होता जा रहा था Suddenly गूम रहा था मतलब गूमा जा रहा था आसपास अपने गूमा जा रहा था Suddenly the cave was flooded with light and a great genie appeared before him अचानक से जो cave थी में जो गूफा थी उसके अंदर light आ गी और वापर एक genie appear हो गया मेंस एक genie आ गया At your command sir said the genie I am the genie of the ring उसने कहा ये जो genie है आप इस picture में देख सकते हैं कि ये genie है ठीक है किसका रिंग का जो अलादिन ने पहने थी वो रिंग किसकी थी वो wizard की थी जो stranger था वो एक wizard है ठीक है जिनके पर magical power हो थी है उसकी वो रिंग थी उसने कहा जिनी ने कहा किसको अलादिन को कहा कि आपी command sir मैं इस रिंग का जिनी हूँ अलादिन found it unbelievable अलादिन को विश्वास नहीं हो रहा था ठीक है अलादिन ने कहा उस जीनी को कि मैं घर जाना चाहता हूँ छोटी सी चलग कोई जलग कोई वो अपने घर में वापिस आ गया where have you been shouted his mother उसके मदर अलादिन की मा उस पर चिलाए कि तुम कहा थे excitedly अलादिन टोल अर ओफिस एडवेंचर मतब बहुत उस सुकता में अलादिन ने अपने मदर को सारा एडवेंचर बता दिया कि उसके साथ क्या क्या हुआ then he showed her the old oil lamp तब उसने अलादिन ने अपने मा को क्या दिखाया old oil lampy दिखा दिया suddenly there was a cloud of smoke and another genie stood before him जब उसने जो प्याला जीनी था जो उसके रिंग से रकट हुआ था ठीक है वो तो उसको घर पहुँचाती ही चला गया था गायब हो गया था उसके बार वहाँ पर एक smoke का दुगा हुआ ठीक है sorry cloud का दुगा हुआ किसका दुगा हुआ cloud का मिंस बादलों का दुगा हुआ जैसे कि अब इस picture में देख सकते हैं ठीक है यह clouds के बहुत सारा smoke और दुगा हो रहे और यहाँ पर एक जिनी आ चुका है प्रकट हो गया है ठीक है I am your obedient service मैं आपका servant हूँ tell me your wishes आप मुझे अपनी wishes बताओ यह किसने कहा था जिनी ने कहा था बो थी आदर के साथ कहा था किसको अलादिन पोर उसके मदर को the boy and his mother start at him speechlessly जो boy था मेंज अलादिन था और उसके जो मदर थी उनको विश्वास नोट कि वो क्या बोले उनके बास कोई words नहीं थे वो speechless हो गये थे I am your slave master come on tell me what you want जिनी ने कहा कि आप क्या चाते हो आप मुझे बतादो मैं आपकी सारी चाओ को पूरा करूंगा रिपीटीड था जिनी जिनी ने उनको ये दोबारा कहा अलादिन साइड सोफ्टली अलादिन ने बहुत ही प्यार से कहा कि ब्रिंग असे लवली मेल हम चाते हैं कि हमारे लिए तुम अच्छी से मेल ले क्या हो मेल होता है मिल खाना तुम हमारे ले अच्छी से मेल का बंदबस करो फ्रॉम दैर टे उन अलादिन एंड इस मदर हैड एवरिथिंग दे कुड विश्फ फोर फूर प्लोथ एंड फाइन कोटेज एज जिनी ने उन अलादिन और उसके मदर की सारे विश्फ पूरी की थी जो जो भी अलादिन उसके मदर ने मांगा था क्या-क्या मांगा था ? कपड़े मांगे था अच्छा खाना मांगा था और एककोटेज अच्छा सा मांगा था जा पर वो रह सके और जो जो भी जिनसे मांगा था वो जिनने सब पूरा किया था अलादिन ग्रिव इंटु एर टोल हैंसम यंग मैं एंड इस मदर फैल इट वोस टाइम ही फांग हिमसेल फे वाइब अलादिन अब सुनतर लंबा और नोजवान लड़का हो चुका था ठीक है तो उसके मदर चाहती थी कि अब ये टाइम आ गया है कि उसके मदर अलादिन के एक अच्छी वाइब तून्डे